Hello friends, welcome to my channel Guru's Astropalmistry. आज ये आ, हाथ आया है तो इसका हम एनालिसिस करेंगे। ये थर्टी फाइव ईयर्स के मेल हैं और इन्होंने मुझे जनरल एनालिसिस के लिए बोला है। आ, तो इसका थोड़ा जनरल एनालिसिस लेकिन हम एस्ट्रोपामिस्ट्री के हिसाब से करेंगे, ना कि सिर्फ पामिस्ट्री के, क्योंकि पामिस्ट्री के चैनल्स बहुत सारे हैं तो वो जा सकते हैं and they can always do it using the palmist point of view. मेरा पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा uh, अलग रहता है and I do it based on astropalmistry, ठीक है। तो उसमें थोड़ा सा फ़र्क अंतर होता है एनालिसिस में। हर हर व्यक्ति, हर इंसान और हर प्रोफेशनल का अपना अपना तरीका होता है। तो जैसे पामिस्ट जो है वो जो शेप ऑफ द फिंगर्स बहुत ज़्यादा देखते हैं, ऑफ कोर्स देखना भी चाहिए, सही भी है, और इससे क्लियरली पता चलता है कि इनको जो पैसे का जो है ना काफ़ी जो अट्रैक्शन रहेगा पैसे के, इस तरह के जो एनालिसिस होते हैं। बट यहाँ पे हम थोड़ा सा अलग तरीके से जाएंगे, ठीक है। तो let us go into the hand of this person. इस हाथ की कुछ कुछ चीज़ें हम देखते हैं। देखिए, सबसे पहले जो स्ट्राइकिंग फीचर है वो मुझे इनकी जो हार्ट लाइन है, ठीक है, इसका एक टुकड़ा यहाँ पे मर्ज हो रहा है, राइट। ये जो हार्ट लाइन है ये फोर्क्ड है एट दिस पॉइंट. ये है आपका गुरु पर्वत। गुरु पर्वत अच्छा उभार लिए हुए हैं, लेकिन इसमें वज्र कवच नहीं है, ठीक है। तो वज्र कवच क्या होता है और इसे किस तरह करना है, ये सब आप जो स्टूडेंट्स ऑफ एस्ट्रोपामिस्ट्री उनको पता ही होता है। तो वज्र कवच ना होने की वजह से इनको जो प्रोटेक्शन है वो कम मिलेगी। और जिस तरह का जो गुरु का जो टिल्ट है, गुरु माउंट का टिल्ट है, उससे क्लियरली पता चलता है कि गुरु वक्री है, गुरु वक्री है, रेट्रोग्रेड बोलते हैं इसको, ठीक। और दूसरी बात ये पता चलती है कि गुरु के ऊपर थोड़ा सा राहु का प्रभाव है जी, ठीक है, थोड़ा सा राहु का प्रभाव दिख रहा है मुझे गुरु के ऊपर। उससे कभी-कभी क्या होता है, एक इफ़ेक्ट तो ये होता है कि the person is very research minded, ठीक है, काफ़ी डीप में रिसर्च करता है ये पर्सन। जो जैसे मैंने देखा है बहुत सारे लोग विदेश में जाके सक्सेस मिलते हैं, क्योंकि जो इंडिया या अपने जो देश में होता है उससे हट के इनका दिमाग होता है, ठीक है, करने का, तो इस वजह से भी होता है। और इनका जो जो चंद्र है, इनका चंद्र है, उनको साथ दे रहा है। तो इन इन ओवरऑल जैसे पामिस्ट्री के हिसाब से, एस्ट्रोपामिस्ट्री में ये नहीं आता, बट मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, पामिस्ट्री के हिसाब से जो इनके हाथ में मुझे दिखता है ना, तो देखिए ये जो पार्ट है ये चंद्र का पार्ट है, तो इसमें जनरली इसमें जनरली क्या होता है, ये जो रेखा है ना चंद्र की, तो ये रेखा दिखाती है person can get success somewhere in Africa, ठीक है, अफ्रीका या मिडिल ईस्ट, मेना रीजन बोलते हैं। अफ्रीका में बहुत सारे लोगों को जो इस तरह की जो हाँ जो मून लाइन है, जिसकी जिस तरह की ये मून लाइन है उससे ये क्लियर हो जाता है। और यहाँ पे यव का निशान है, मतलब इनको प्रॉब्लम्स होंगी, ठीक है, इट्स नॉट दैट ईजी, इनको प्रॉब्लम्स होंगी, लेकिन इनको सक्सेस इस एरिया में मिलेगा ज़्यादा अफ्रीका में। तो इनको अगर मैं सलाह दूँ तो अगर हो सके तो <laughs> ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि जाना ही चाहिए, हो सके तो अगर इस एरिया में ट्राई करें, बेटर देन इंडिया। अगर इंडिया में आपको दस मिलता है तो यहाँ पे पंद्रह मिलेगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं, बट इंडिया से निश्चय निश्चित ही ज़्यादा पैसा मिलेगा, ठीक है। This is just a suggestion, इसको लेना ही लीजिए, मैं ऐसे किसी को सजेस्ट नहीं करता। अब चलते हैं इनकी हेडलाइन पे। हेडलाइन जो है, ठीक, यहाँ पे जो कनेक्शन है, ये जो फीचर ऑफ द हेडलाइन है ना, ये जो फीचर ऑफ द हेडलाइन है, ये दिखाता है कि, और इस एरिया में है ये, ये दिखाता है कि मंगल मार्स पे केतु का प्रचंड प्रहार है। इसको हम पिशाच योग कहते हैं। और डोंट घबराइए मत, पिशाच योग का मतलब क्या है कि जो हानिकारक प्रवृत्तियाँ, मतलब जो मन में या फिर कर्म में जो सडन स्पर्ट ऑफ एनर्जी कभी-कभी आती है और उसमें है ना ये कुछ गड़बड़ करके दे, गड़बड़ कर सकते हैं। तो ये जो सडन स्पर्ट ऑफ एनर्जी या फिर जो अंदर की जो कुछ ऐसी जो तामसिक शक्तियाँ हैं वो कभी-कभी बाहर आती हैं। तो मैंने इनको बोला हुआ है कुछ-कुछ चीज़ें करने के लिए, क्योंकि ये ख़राब योग है और इसको काबू में लाना बहुत ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे कनेक्शन जस्ट बन रहा है, जस्ट बन रहा है, ठीक है, बट कुंज रेखाओं से और नाड़िका रेखाओं से ये टच हो रहा है। ये टच जैसे होता है ना, स्पार्क जैसा है, ये जो दो वायर स्पार्क कैसे करते हैं उस तरह का है ये, और ये इसको पिशाच योग कहते हैं। You have to be careful little bit, थोड़ा केयर लेना चाहिए। चलते हैं, बट इसके उपाय हैं, ऐसा नहीं कि इसका उपाय नहीं है। इनकी जो फेट लाइन है वो भी एक अलग टाइप की है। You see this is the shape of the fate line. ऐसी फेट लाइन वाले थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, इनको <clears throat> विदेश से रिलेटेड फ़ायदे होंगे, लेकिन इनको परिश्रम बहुत करना पड़ेगा, परिश्रम काफ़ी करना पड़ेगा। और ऐसा, ऐसा, ऐसा लगता है कि जैसे जो आपकी जो हेडलाइन है इसके साथ ही इसका संबंध बना, बनाया हुआ है और इससे पता चलता है कि जो मंगल है और शनि है, मंगल एवं शनि का परिवर्तन योग है। ये खासा फ़र्क नहीं देगा, इतना ही इनको एडवांटेज देगा। देखो कि जो पिशाच योग जो है ना, पिशाच योग को ये ऑलमोस्ट 50% तक ये कम कर देगा, जिससे इनको फ़ायदा ही होने वाला है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा अजीब टाइप का है, आपको समझ नहीं आएगा, इसलिए मैं ज़्यादा डीप में नहीं जाता। तो ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है इस हाथ में, नो डाउट। अब चलते हैं इनका जो बाकी की चीज़ें हैं। अब देखिए, मुझे थोड़ा सा जूम इन करना पड़ेगा। हाँ, ये ठीक है, अब मुझे लगता है ये दिख रहा है। यू कैन सी, आप देख सकते हैं कि जो लाइफलाइन है, lifeline has a flow in two directions. ठीक, मतलब क्या है? मतलब ये है कि एक यहाँ से यहाँ तक है और बाकी का ये एक फर्स्ट पार्ट है और ये एक दूसरा पार्ट है, सेकंड पार्ट है। ठीक, तो ये दो पार्ट हो गए लाइफलाइन के। अब चलते हैं व्हाट इट एक्चुअली मीन्स और इसका मतलब क्या है, इसको कैसे एनालाइज करेंगे भाई, ये देखना पड़ेगा ना। तो हम पकड़ते हैं इस एरिया को, इस एरिया को पकड़ते हैं और हम इस एरिया को पकड़ते हैं। ठीक है, ये जो एरिया है थर्टी इयर्स का एरिया है, रफली थर्टी, थर्टी इयर्स का एरिया है। थर्टी इयर्स में इन्होंने कुछ काम शुरू किया, जो भी कुछ काम शुरू किया, शुरू किया इन्होंने। ठीक है, अब मैंने इनको दो बार पूछा कि थर्टी टू में क्या हुआ था भाई, क्या हुआ था? ये बोलते नहीं कुछ नहीं हुआ था, कुछ भी तो नहीं है। देखिए, जब मैं सवाल पूछता हूँ तो मेरा कुछ उसमें मतलब रहता है, मैं क्यों पूछ रहा हूँ, मैं ऐसा मैंने क्यों पूछा, मैं इसका रीज़न आपको बताता हूँ। देखो, ये जो लिंक है ना थर्टी टू की, मुझे यहाँ पे दिख रही है भाई, पता नहीं ये क्या होगा आगे जाके, but what I am trying to say, ये थर्टी टू की लिंक मुझे थर्टी एट और थर्टी नाइन पे दिख रही है। अब ये क्या है मुझे नहीं समझ, क्योंकि मैं तो बिजनेस नहीं करता इनका। कुछ तो है जो इनको भी समझ में नहीं आ रहा है और मुझे भी इन, अ, समझाने का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। ठीक है, लेकिन अवश्य थर्टी टू की लिंक थर्टी एट थर्टी नाइन ईयर्स है। अब हम चलेंगे इसमें वन बाय वन। अब देखिए, थर्टी टू वाली जो लाइन है, ये थर्टी टू वाली लाइन है। ठीक है, थर्टी टू के थर्टी टू में इन्होंने अच्छा प्रोग्रेस किया था, थर्टी टू में कुछ अच्छा प्रोग्रेस किया है इन्होंने, नो डाउट। लेकिन, लेकिन थर्टी टू पॉइंट फाइव में, थर्टी टू पॉइंट फाइव में इनको स्लो डाउन शुरू हुआ है, इनका स्लो डाउन शुरू हुआ है और वो थर्टी फाइव तक मुझे दिख रहा है। अगेन सो मेरे थोड़ा सा ड्राइंग गड़बड़ हो गया है, एक मिनट।
थिन होना चाहिए, बहुत थिक है लाइन, ये थोड़ी ऐसा समझ लीजिए बहुत थिन है, ठीक है। तो ये थिन रेखा है जो 32 में, 32 वाली जो लाइन है, 32.5 से लेके 35 तक, अभी इनका फ़िलहाल इनका एज 35 है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं इनके बिजनेस में, ऐसा मुझे इस एरिया से मुझे दिख रहा है। इसको सबको राहु रेखा राहु रेखा मत बोलिए प्लीज़, ये ये सिर्फ राहु रेखा नहीं है, ये बहुत सारी <laughs> और सारी चीज़ें होती हैं इसमें। चलो आजकल राहु रेखा फेमस है इसलिए मैं बोल देता हूँ राहु रेखा, ठीक है। ये सर्पी है, अलग टाइप की राहु रेखा है। तो 32 टू 35 तक इन 35 तक इनको प्रॉब्लम परेशानी होगी। लेकिन लेकिन मुझे क्या दिख रहा है ये मैं आपको बताता हूँ। देखो 35 प्लस मतलब 35 plus could be 35 and half या 36 के आसपास इनको अच्छा सक्सेस मिलना शुरू होगा। मतलब 35 एंड हाफ के बाद या 36 के आसपास इनको अच्छा सक्सेस मिलना शुरू होगा। 36 पकड़ लीजिए, 36 टू 37.5 तक अच्छी सक्सेस मिलेगी। इवन थर्टी सेवेंथ ईयर में ये अपना घर भी बदल सकते हैं, हाउस रेसिडेंस भी बदल, क्योंकि मुझे इसमें टर्न की रेखा दिख रही है। और जनरली ऐसी रेखा जब यहाँ से आती है, फैमिली से आती है, तो वो दिखाती है कि आप अपना घर चेंज करते हो या फिर आप फैमिली में कुछ चेंज होता है, या फिर आपका हो सकता है कुछ सम चेंजेस घर ही हो लेकिन घर को ही आपने रिनोवेट कर दिया, या फिर नीचे के फ्लोर से ऊपर की तरफ, या फिर ऐसा कुछ ऐसा कुछ चेंज मुझे दिख रहा है थर्टी सेवेंथ ईयर में, ठीक है। सो थर्टी सेवेंथ ईयर में ये चेंज है। Thirty six to thirty seven and half years काफ़ी अच्छे हैं इनके। स्थान परिवर्तन भी दिख रहा है, जैसे मैंने बोला, तरक्की भी, पैसा भी काफ़ी कमाएंगे उसे उस टाइम में। लेकिन लेकिन गड़बड़ आती है थर्टी एट्थ ईयर और थर्टी नाइन्थ ईयर में, ठीक। अब मैं आपको बताता हूँ कि मैंने ये आप बार बार ये क्यों पूछा थर्टी टू वाला। कुछ तो है, एक आघात आपको थर्टी एट्थ ईयर पे पड़ेगा और एक उससे भी मतलब उससे भी थोड़ा सा डीप आपको जो ब्लो मिलेगा वो थर्टी नाइन्थ ईयर पे मिलेगा। अब मैंने क्यों बोला ऐसा, मैं आपको बताता हूँ। इसलिए मैंने पहले आपको ये जो इस एरिया का वर्णन किया था कि ये जो योग है इसका जो एक्टिवेशन पीरियड है वो है आपका thirty ninth year, thirty eight, sorry thirty eight, thirty ninth year में इसका एक्टिवेशन हो रहा है।
तो इस टाइम पे आपको क्या-क्या हानि हो सकती है, ठीक है। अब इतना तो डीप में जाने का मेरे पास भी टाइम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। एक हो सकता है लीगल ट्रबल, डिस्प्यूट्स, बिजनेस में कोई अगर डिस्प्यूट्स है तो डिस्प्यूट्स। तीसरा फाइनेंशियल लॉस। ये तीनों चीज़ें या फिर इसमें से एक कोई चीज़ भारी भरकम आपको हो सकती है और ये इसका संबंध कुछ हो सकता है। देखिए, कभी-कभी कुछ-कुछ जो चीज़ें होती हैं हमें पता ही नहीं चलती क्यों हुई है, तो इसीलिए एस्ट्रोलॉजी और एस्ट्रोपामिस्ट्री या फिर जो इस तरह के साइंसेस है वो आपको एक लिंक देती है कि कहीं ना कहीं आपने कुछ दुष्कर्म या फिर ऐसा कर्म किया है बत्तीसवें साल में जो आपको पता ही नहीं है, लेकिन उसका जो इफ़ेक्ट है आपको थर्टी एट थर्टी नाइन में मिलेगा। ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो इतना ही लीजिए इसको। तो आपने जो काम शुरू किया, आपने जो काम शुरू किया, इसकी तरक्की मिली आपको, वो काम जो है आपका, मैंने जो दो, अ, यहाँ पे कंपार्टमेंट, सॉरी, दो कंपार्टमेंट्स डाले थे, एक फोर्टी फोर्थ ईयर में ये ख़त्म हो रहा है, जो आपने अभी काम लिया है वो ख़त्म हो रहा है आपका फोर्टी फोर्थ ईयर में, ठीक है। तो ये काम you will have to close down. उसके बाद जो आप काम करोगे वो आपको सक्सेस मिलेगी, ठीक है। उसके बाद आपको सक्सेस मिलेगी। अब मैं क्यों बता रहा हूँ ऐसे, चलो देखते हैं। एक, दो, ये दो तो बुध रेखाएं हैं, हालांकि ये पहुंच नहीं रही है, इनको ब्लॉक कर दिया गया है। ये ट्रायल बोलते हैं इसको, एक दो तीन, तीन चार अटेम्प्ट ट्राई बोलना बोलते हैं। लेकिन एक बुध रेखा बड़ी चुस्ती से, बड़ी चालाकी से बुध के, अ, पर्वत तक जा रही है। अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये बुध रेखा जो है ये बड़ी चालाकी से, अ, यहाँ पहुँच रही है और ये फैमिली मेम्बर्स की भी मुझे हेल्प इसमें दिख रही है। इधर आपके घर वाले या आपके घर वालों का पैसा या फिर ऐसा कुछ मुझे दिख रहा है इसमें। लेकिन ये जो, ये जो बुध रेखा है ये आपको बहुत ज़्यादा सक्सेस दिलाएगी, नो डाउट। ये आपका और आपका जो माइंड लाइन का जो टुकड़ा है ना, इसकी जो एनर्जी की जो बहाव है वो बुध की तरफ है। इससे आपको बिजनेस माइंड तो ज़बरदस्त मिलने वाला है। लेकिन अगर मैं इससे ज़्यादा जूम नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन ये जो एरिया है यहाँ पे मुझे यव का निशान दिख रहा है और ये जो यव का निशान है वो टेम्पररी होता है, ये चला जाएगा, ये नुकसान देगा और ये फिर चला जाता है। तो ये जो यव का निशान है ये आपका 32.5, इसीलिए मैंने ये 32.5 टू 35 प्लस बोला था, यहाँ देख के मैंने बोला था, ठीक है। तो ये भी आ, दिख रहा है।
मुझे इसमें, ठीक। तो ये आपका यहाँ वाला एनालिसिस। अब चलते हैं शुक्र पर्वत पर। अब देखिए इस हाथ को वापस एक बार मैं एनालाइज वापस देखते हैं इसको। हाँ, अभी कभी-कभी मैं देखता हूँ कुछ कुछ यूट्यूब वीडियोस कि भाई चंद्र उतना वीक, चंद्र वीक है तो फिर विदेश से संबंध नहीं होगा। ऐसा होता नहीं है, चंद्र वीक ऐसा नहीं है इनका। अ, इनका शुक्र स्ट्रांग है, बट शुक्र स्ट्रांग है इसका फ़ायदा इनको होगा। शुक्र की जो शुक्र बुध के जो सात रेखाएँ हैं, शुक्र और बुध का जो मिलन है, ये आपको एक्सट्रीमली टैलेंटेड बनाता है, क्रिएटिव बनाता है, आपको बिजनेस माइंडेड बनाता है। बेसिकली शुक्र के जो बिजनेसेस हैं जैसे टेक्सटाइल्स हैं, फैब्रिक्स हैं, या फिर परफ्यूम्स हैं, या फिर कपड़े, बेसिकली कपड़े, या फिर शुक्र से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, इसमें आप ट्रेडिंग कर सकते हो, शॉप्स खोल सकते हो, इस टाइप का आपको, या फिर अगर ये नहीं तो कोई और क्रिएटिव चीज़ें आप बेच सकते हो, या फिर कुछ क्रिएटिव चीज़ आप कर सकते हो, इस टाइप का आपको ट्रेड मिलेगा। लेकिन ये आपको इंडिया से ज़्यादा फ़ायदा आपका बाहर के देशों में ही होगा। आप एक बार ट्राई करके देखिए, मैं ऐसा तो बोल नहीं रहा कि होगा ही होगा, ट्राई करके देखिएगा, आपको शायद से फ़ायदा हो, maybe. I am coming to another point. मैंने आपको यहाँ पे बोला था कि जो मुझे मंगल और शनि का जो चेंज दिखता है ना, एक्सचेंज दिख रहा है ना, तो इसका फ़ायदा इनको ये जो पिशाच योग को कम करने में बहुत प्रभावी है। जैसे मैंने बोला 50% तक इनको उससे निजात मिल रही है। बाकी का इनको मैंने कुछ उपाय लिख के दिए हैं और मैं बताऊंगा भी इनको बाद में क्या करना है, तो he has to do it, right. अब चलते हैं, देखिए एक नेगेटिव पॉइंट जो है, आप उसको पॉजिटिव तरीके से देखिएगा, हालांकि नेगेटिव है। देखिए शुक्र अच्छा है, आप प्रॉपर्टीज़ बनाएंगे, आपको प्रॉपर्टीज़ वगैरह आप करेंगे, ये सब बहुत अच्छा है, पैसा भी खूब कमाएंगे नो डाउट। लेकिन एक दुष्परिणाम शुक्र का ये होता है। देखिए अब ये आपकी विवाह रेखा है, यहाँ पे आके मर्ज हो रही है, ये एक कॉम्बिनेशन है, और एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये ओवरलैपिंग लाइन्स है और ये इनके साथ जुड़ के जा रही हैं। मैं बोल रहा हूँ, वापस सुनिए, ये शुक्र की जो माउंट की जो पोजीशन है, नंबर वन, नंबर टू जो विवाह रेखा जो यहाँ पे मर्ज हो रही है, नंबर थ्री जो हार्ट लाइन की जो ये लाइंस इसके साथ जाने की कोशिश कर रही है, और यहाँ का जो गुरु का जो माउंट पे जो ये कॉम्बिनेशन है, आपको मन पे काबू रखना चाहिए, वरना फैमिली लाइफ थोड़ा सा आपका आ, मतलब प्रॉब्लम हो सकता है। You have to be careful with your mind, mind games पे केयरफुल रहें, क्योंकि यहाँ पे कुछ ऐसी साइंस दिख रही हैं मुझे, तो आपको थोड़ा केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि आपके पास शुक्र जो सॉरी जुपिटर का कवच भी नहीं है, ठीक है। जुपिटर का कवच होना ज़रूरी है। मैं मैं तो चाहता हूँ कि आप जुपिटर का कुछ उपाय करें जिससे आपको गुरु बल मिल जाए। गुरु बल मतलब गुरु का जो बल होता है वो आपको मिलना ज़रूरी लग रहा है मुझे। आ, ये भी कभी-कभी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जो अपने हिंदू शास्त्रों में कहा गया है, शुक्र जो है वो असुर के देवता, असुर के आचार्य हैं, और गुरु जो है वो जो अपने क्या पॉजिटिव पावर के आचार्य हैं, मैं भूल रहा हूँ नाम। तो ऐसा है कि अगर इसको ज़्यादा एनर्जी मिल गई तो ये विनाश कर सकता है। आप समझ रहे हैं मेरी बात ना, तो ये इसलिए मैंने बोला। तो असुर और देवगण, सो ये देवगुरु हैं और ये असुर के गुरु हैं, तो इस वजह से जो एनर्जी फ्लो है वो उस तरफ ज़्यादा दिख रहा है, उसको काबू में करना अत्यावश्यक है, क्योंकि यहाँ की फॉर्मेशन और यहाँ की जो फॉर्मेशंस हैं इससे आपको थोड़ा सा ट्रबल हो सकता है, ठीक है। तो आप केयरफुल रहिएगा। तो इतना ही था, बाकी आपका लाइफ ठीक ही जाएगा, अच्छी बात है। जो मैंने आपको बोला थर्टी एट थर्टी नाइन प्लीज़ मत भूलिए। और पैसे के मामले में थोड़ा सा आप केयरफुल रहिए, ज़्यादा पैसा इधर उधर डालना नहीं है, क्योंकि यहाँ पे लग्जरी लाइंस काफ़ी अच्छी हैं, बट फिर भी पैसा इधर उधर नहीं देना है किसी को, वरना गड़बड़ हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पे यव का निशान है, इसका मतलब आपको प्रॉस्पेरिटी मिलेगी ज़िंदगी भर, ठीक है। So nothing wrong in that. बाकी मुझे ठीक ही लग रहा है सब कुछ, बट ये जो मैंने चीज़ें बोली इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। Thank you very much.